Hi friends and welcome to CareerKul, the educational Gurukul. Uh, इस वीडियो में हम लोग पेट्रोलियम इंजीनियरिंग को देख रहे हैं कि पेट्रोलियम इंजीनियरिंग एक्चुअली है क्या और उसके इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स क्या हैं, उसके इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स क्या हैं जो आप पढ़ने वाले हो पेट्रोलियम इंजीनियरिंग में। और अगर आप सही में देखो तो जो आपको पढ़ाया जाएगा उसका रियल वर्ल्ड में यूज क्या है, उसका रियल वर्ल्ड में यूज क्या है, ये देखना हमारा मेन मोटिव है इसमें। तो पेट्रोलियम इंजीनियरिंग अपने में काफी बड़ी इंडस्ट्री है एज you know, and बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होल्ड करती है। बट मैं एक बात बता दूं, इसके पीछे कई और एनर्जीज जैसे कि for example nuclear, renewable, electric cars, ये सब टेक्नोलॉजीज भी अब डेवलप हो रही हैं। तो हमारी रिलायबिलिटी पेट्रोलियम के ऊपर धीरे-धीरे कम होगी। बट धीरे-धीरे जब मैं कहता हूँ, I mean to say maybe we get to a point after hundred two hundred years की अभी का consumption you know maybe it is fifty percent at that time of this of, uh, what we are consuming today. तो, uh, ये अभी काफी टाइम है, काफी बच्चों को इंटरेस्ट होता है। क्यों इंटरेस्ट होता है सबसे पहले इसमें? क्योंकि जो इनका पे पैकेज होता है, जो इनका पे पैकेज होता है वो बहुत हाई होता है। तो अगर आप बहुत ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हो तो this is a way you can do. Plus इनकी जो gov-, jobs government में होती है, फॉर एग्जांपल ONGC हो गया या IOCL हो गया, तो काफ़ी स्टूडेंट्स जो हैं उसमें जाना चाहते हैं जो मैकेनिकल भी करते हैं। आइए समझते हैं इसमें है क्या। पहली चीज़ है सर्वे। सर्वे का मतलब कोई चीज़ ढूंढना, एंड सर्वे ऑफशोर भी होते हैं। तो अब ढूंढ क्या रहे हैं ये लोग, ये देखिए यहाँ पे जैसे ये इनका वेसल है, तो ये रेडार्स और, अ, इक्विपमेंट्स के थ्रू क्या ढूंढना चाह रहे हैं, ये ढूंढना चाह रहे हैं पेट्रोल। कैसे ढूंढेंगे? जो इनके जियो टेक्निकल एनालिस्ट होंगे। जियो टेक्निकल, जियो टेक्निकल का मतलब होता है, अ, the study of the earth. तो उनको सॉइल के बारे में, उनके सॉइल की प्रॉपर्टीज, कौन सी मशीन्स यूज करके हम सॉइल की क्या प्रॉपर्टी कर सक-, निकाल सकते हैं, उस प्रॉपर्टी से हम क्या बता सकते हैं सॉइल में क्या क्या चीजें हैं, तो सर्वे करके इनको दिया जाता है। और जियो टेक्निकल ऑफिसर्स लोग उनको कंप्यूटर्स या फिर एनालिसिस करके ये बताते हैं कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि वहां पे पेट्रोलियम जैसे प्रोडक्ट्स होंगे कि नहीं होंगे। तो this is the foundation of this. तो maybe a petroleum engineer might not really, uh, be an expert on this, क्योंकि ये जियो टेक्निकल फील्ड ज्यादा है, बट उन्हें ये पढ़ना पड़ता है और इंपॉर्टेंट भी है। अ, जियोलॉजी उन्हें पढ़ना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि मूवमेंट, किस तरह का मूवमेंट्स हो रहे हैं, किस तरह के मूवमेंट्स हो रहे हैं अर्थ में, अ, क्योंकि this will determine कहाँ पे पेट्रोलियम मिलने के चांसेस ज्यादा हैं। अगर हमें ये पता हो कि कैसे मूवमेंट्स हो रहे हैं, कितने टाइम में हो रहे हैं, किस तरह की टेक्टोनिक एक्टिविटीज हैं, तो we can more, uh, reliability बढ़ जाएगी ऑफ डिटरमाइनिंग कि कहाँ पे मिनरल्स एंड, क्योंकि पेट्रोलियम केवल, uh, इसमें नहीं काम करेगा। पेट्रोलियम अगर कोई जियो टेक्नीशियन है तो वो सिविल इंजीनियरिंग में भी काम करेगा, जियो टेक्नोलॉजी वाला, जियो टेक्नोलॉजी वाला पेट्रोलियम में भी करेगा, जियो टेक्नोलॉजी माइनिंग में भी करेगा। तो ये सारों में जियो टेक्नोलॉजी वाले काम कर सकते हैं जो लोग जियो टेक्नोलॉजी पढ़ रहे हैं। बट पेट्रोलियम वाला जियो टेक्नोलॉजी अगर पढ़ रहा है तो माइनिंग में भी जा सकता है, क्योंकि उसे वहां जाके बस टेक्निक्स चेंज कर देनी होंगी, बट वो समझ एक उसको होगी कि मिनरल्स भी कैसे निकाले जाते हैं। अब आते हैं हम थर्मोडायनेमिक्स पे कि आपको जो है ये तो मिल गया कि पेट्रोल कहाँ पर है, बट हम उसे निकाले कैसे, तो उसके पीछे की साइंस क्या है। तो पेट्रोल निकालने के पीछे की साइंस सबसे पहले थर्मो से ही शुरू होगी, क्योंकि आपको हीट करके निकालना पड़ेगा। थर्मो का मतलब ही हीट होता है, तो जब कोई भी चीज हीट होगी वो कैसे मूव करेगी, वो अपने, ऐसा तो नहीं कि हम पेट्रोलियम को हीट करें तो ऐसी प्रॉपर्टी चेंज हो जाए उसकी कि हम निकालने के चक्कर में आधा उसे यूज ही कर लें। कितना परसेंटेज हम निकाल सकते हैं। जो हम मशीन्स यूज कर रहे हैं इसमें जब फ्लो होगा, क्योंकि ये फ्लो होगा तो फ्लूइड मैकेनिक्स भी इंपॉर्टेंट होती है, बट इसमें थर्मल प्रॉपर्टीज इन मटेरियल्स की कैसी होनी चाहिए। तो थर्मल, थर्मोडायनेमिक्स जो पढ़ रहा है वो मैकेनिकल में भी पढ़ता है, वो थर्मोडायनेमिक्स जो है एरोस्पेस में भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, थर्मोडायनेमिक्स एरोनॉटिकल में भी होता है और इसमें भी इंपॉर्टेंट होता है, बट सबसे ज्यादा एरोस्पेस में इंपॉर्टेंट होगा, उसके बाद इसमें इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि प्रोपल्शन में वहां पे यूज होता है। तो थर्मोडायनेमिक्स काफी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। फिर हमें ये तो पता चल गया कि अच्छा हम निकाल तो लेंगे, हमें थर्मोडायनेमिक्स समझ में आ गई। तो फिर हम लोग टेक्निक्स पे आते हैं, जैसे कि वेल लॉगिंग। यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो ये पूरा जो सेटअप है ये एक तरह से इसके लिए है कि अगर हमें पता है कि यहाँ पर पेट्रोलियम है तो हम अपनी कौन सी मशीन्स को वहां पे लगाएं, कौन सी मशीन्स को वहां पे लगाएं कि हम करंट के सिचुएशन में वहां पे एक सेटअप करना शुरू करें जिसमें हम फिर बाद में ड्रिलिंग करेंगे पेट्रोलियम को निकालने के लिए। तो, अ, वेल लॉगिंग एक तरह से बात भी आप समझ पाओ, एक, अ, अगर हम जनरल टर्म्स समझे, एक वेल बनाने के काम को हम लोग कहेंगे। फिर ड्रिलिंग एंड फ्लूइड, क्योंकि अब हमें पता चल गया हमने वहां वेल बना ली है तो हमको वहां पे अब ड्रिल करना है। हम ड्रिल करेंगे क्योंकि एक लेवल के बाद ही पेट्रोल मिलना शुरू होता है। फिर हम थर्मोडायनेमिक्स का यूज करेंगे उनके इक्विपमेंट्स के ऊपर डिजाइन करने के लिए। फिर हम उन इक्विपमेंट्स को लगा के हम फ्लो कराएंगे। किसको फ्लो कराएंगे? हम लोग पेट्रोल को या पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को फ्लो कराएंगे। एग्जैक्टली पेट्रोल नहीं फ्लो होता है, और लेकिन जब ये फ्लो होने लगेगा तो हमको समझना पड़ेगा कि फ्लूइड मैकेनिक्स <coughs> कैसी है, कि कितना प्रेशर हमको चाहिए उसको ऊपर लाने में, आ, किस तरह का उसका फ्लो है, आ, जैसे कि बर्नौलीज थ्योरम वगैरह यूज करना आपको समझ में आना चाहिए, कितना वो प्रेशर डाल रहा है अपने इक्विपमेंट्स पे। तो हम इक्विपमेंट्स की भी यहाँ पे पंप्स हो गए, रोटर्स हो गए, मोटर्स हो गए, इवैक्यूएशन चीजें हो गई, ये सब समझेंगे एंड उसको स्टडी करेंगे। फिर रिजर्वायर इंजीनियरिंग क्या है? रिजर्वायर इंजीनियरिंग ये आप समझ सकते हो कि जो वेल थी आपकी वो आपका रिजर्वायर है। तो आपने पहले तो ये बंद था, अब आपने इसे खोल दिया है, तो इसके ऊपर आपको केमिस्ट्री भी थोड़ी समझनी पड़ेगी कि कैसे उस पर क्या इफेक्ट्स आएंगे, प्लस उसको आप कैसे बेस्ट क्वालिटी पे रखो अपने रिजर्वायर को। ये आपका बेसिक मकसद होगा। इसके पीछे की जो जो साइंसेज हैं वो थर्मोडायनेमिक्स भी हैं, फ्लूइड भी है और यहां तक जियोटेक्निकल भी है। तो ये सब के कॉम्बिनेशन से आप समझ पाओगे कि रिजर्वायर को आप बेस्ट क्वालिटी में कैसे रखिए। फिर आपने वहां से पेट्रोल तो निकाल लिया, अब आप, आ, लेके आओगे कुछ ऐसी जगह पे जो कि है रिफाइनरी, जो कि है रिफाइनरी, और रिफाइनरी में आप फिर प्रोसेसेस के बारे में समझोगे। ज्यादातर लोग यहीं पे काम करते हैं या फिर वो समझते हैं कि यही काम होता है पेट्रोलियम का, लेकिन पेट्रोलियम का पूरा नीचे से शुरू होके काम होता है एंड ये पूरे सब्जेक्ट उसमें यूज होते हैं। रिफाइनरी एंड प्रोसेस है जहां पे हाँ मैकेनिकल इंजीनियर्स भी काम कर सकते हैं पेट्रोलियम में, और फिर पेट्रोलियम इंजीनियर्स भी काम कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है आपको, अ, मेट्रोलॉजी या जो है जो कि स्टडी होता है of equipments to measure something, ये भी पढ़ना पड़ेगा, कितने फ्लो, कितना क्या क्या मेजर करें, प्रेशर्स, अ, फ्लो, ये सब चीजें इक्विपमेंट्स आपको समझना पड़ेगा, हीट कैसे मेजर करें क्योंकि एक्सीडेंट्स ना हो। तो यहाँ पे आपको उन मशीन्स के बारे में, यहाँ साइंस कम हो जाएगा, इंजीनियरिंग ज्यादा हो जाएगी। शुरू में पहले साइंस ज्यादा थी, फिर धीरे धीरे हम इंजीनियरिंग में एंड टेक्निक्स में आते गए। अ, फिर जो है पेट्रोलियम, अ, इक्विपमेंट में भी आप काम कर सकते हो, बिकॉज इनके पेट्रोलियम इक्विपमेंट जो होते हैं बहुत अलग तरह के होते हैं। तो अगर आप मैकेनिकल इंजीनियर भी हो तो इन, अ, पेट्रोलियम के जो इक्विपमेंट्स हैं उनको बनाने में, डिस्ट्रीब्यूशन में, सेल्स में <clears throat> आप काम कर सकते हो। ऑफशोर के, रिफाइनरी के, लॉगिंग के, रिजर्वायर के, हर एक के इक्विपमेंट के design, production, manufacturing, usage, training में आप काम कर सकते हो। तो this is a very good field जो अभी जाने वाली नहीं है। प्लस जियोटेक्निकल एनालिसिस, रिसर्च, ये सब हमेशा इसमें काफी रहेगा। तो अगर आप हमको फॉलो नहीं करे हैं अभी तक तो आप जरूर हमको फॉलो करिए for these type of video. हम लोग करियर पाथ पे बनाते हैं कि पेट्रोलियम इंजीनियरिंग का यू नो करियर पाथ कैसे होगा, कौन सी, अ, कितनी सैलरीज मिलेगी, क्या जॉब प्रोफाइल होगा, अ, वर्क क्या होता है, कौन से डिपार्टमेंट्स होते हैं जहां वो काम कर सकते हैं, वो काफी रिलेटेड रहेगा हमारी स्टडी से। कंपनीज कौन सी है, उनके गवर्नमेंट कौन सी है, कितना उनका रेवेन्यू है, कितने स्टेबल हैं, कैसी उनकी पॉलिसीज हैं फॉर, uh, प्रमोशंस। पर्सनालिटी एनालिसिस, आपकी पर्सनालिटी में, आपके दिमाग में कौन सी कौन सी चीजें एक्टिव होनी चाहिए सो आप पेट्रोलियम इंडस्ट्री में जा सको। प्लस हम कॉलेजेस के बारे में भी जरूर बात करते हैं। तो फॉलो अस ऑन यूट्यूब जहां पे हम फ्री लाइव सेशंस लेते हैं with your, uh, uh, questions regarding colleges, admissions, personality analysis, companies, work और career paths. And plus follow us on Facebook जहां पे हम आपको अपडेट्स देते रहते हैं रिगार्डिंग एप्लीकेशन, इंस्टाग्राम में you get very innovative, uh, posts from us, and you can, uh, also follow us on LinkedIn for a career related और job related opportunities. This is CareerKul, the education Gurukul. Thank you for watching. It has been a pleasure making videos for you.